Yojana in Hindi YouTube channel पर आपका स्वागत है। bpl ration card वालों के लिए दो खबर है, एक अच्छी और एक बुरी खबर है। बुरी खबर यह है कि अब इन लोगों का राशन कार्ड कटने जा रहा है और अच्छी खबर क्या है वह आपके लिए बानना जानना बेहद ज़रूरी है। जी हाँ, अगर आपके पास बीपीएल का राशन कार्ड है तो आपके लिए अच्छी और बुरी दो प्रकार की खबर है। बुरी खबर तो यह है कि राशन कार्ड अब कटने लगे हैं और अब इन लोगों का राशन कार्ड भी कटेगा, यानी कि जो बीपीएल का राशन कार्ड था। और अच्छी खबर क्या है वह हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो अगर आपके पास भी बीपीएल का राशन कार्ड है तो वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, लेकिन उससे पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक करिएगा और चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा। तो चलिए वीडियो की करते हैं शुरुआत और बताते हैं आपको। सरकार की ओर से परिवार पहचान पत्र को हर रोज़ अपडेट किया जा रहा है। अब तक परिवार पहचान पत्र पर ज़मीन या चल अचल संपत्ति का ब्यौरा ही अपडेट किया जा रहा था, मगर अब परिवार पहचान पत्र धारक के नाम पंजीकृत दुपहिया चौपहिया वाहन का डाटा भी ऑनलाइन उठाया ना शुरू कर दिया है। देखिए, पहले जो परिवार पहचान पत्र में आपकी चल और अचल संपत्ति का ब्यौरा ही अपडेट होता था, लेकिन अब जो परिवार पहचान पत्र है वह रोज़ अपडेट हो रहा है। अब अगर आपके पास चौपहिया या दोपहिया वाहन है तो उसका डाटा भी उठाना ऑनलाइन शुरू कर दिया है। bpl ration card से इनके नाम कटेंगे। ऐसे में किसी परिवार पहचान पत्र धारक के नाम चौपहिया वाहन पंजीकृत मिला तो उसका बीपीएल का राशन कार्ड काट दिया जाएगा। इसमें सिर्फ दोपहिया वाहन की छूट दी गई है। इसको लेकर सरकार की ओर से काम शुरू कर दिया है। अब सभी डाटा परिवार पहचान पत्र के जरिए ऑनलाइन किया जाएगा। अगर आपके घर में चौपहिया वाहन है, कार है, ट्रैक्टर है तो आपका बीपीएल का राशन कार्ड काट दिया जाएगा, जबकि दो पहिया वाहन वालों को इसमें छूट दी गई है। चौपहिया वाहन वालों के राशन कार्ड नहीं काटे जा रहे हैं नाम। जानकारी जो मिली है उसके अनुसार किसी व्यक्ति के नाम मकान के अतिरिक्त प्लाट पंजीकृत मिला तो उसका भी राशन कार्ड काट दिया जाएगा। इससे पहले चौपहिया वाहन वालों के राशन कार्ड से नाम नहीं काटे जा रहे थे और न ही प्लॉट वालों के।
शुरू में 100 गज अर्बन और ग्रामीण में 200 गज मकान में इसमें छूट थी। अगर आपके पास 100 गज का अर्बन यानी कि शहरी और ग्राम गांव में 200 गज का प्लॉट है तो आपको छूट गई दी गई थी। अब ऐसा नहीं है। यदि किसी राशन कार्ड धारक के नाम मकान के अलावा 100 गज अर्बन और गांव में 200 गज का प्लॉट मिला तो उनको बीपीएल की सुविधा नहीं मिलेगी। हाल ही में सरकार की ओर से ग्रामीण क्षेत्रों में ड्रोन के जरिए पैमाइश कराई गई है। परिवार पहचान पत्र के जरिए बनेंगे निःशुल्क बस पास। ये देखिए अच्छी खबर क्या है वह आप जान लीजिए। अब सरकार की ओर से शिक्षण संस्थाओं में पढ़ने वाले छात्राओं को निःशुल्क बस पास की सुविधा परिवार पहचान पत्र के जरिए दी जाएगी। आपके पर, प्रमाण पत्र अगर सही है तो bpl ration card दोबारा आपका बनेगा। यदि किसी परिवार पहचान पत्र धारक ने अपना चौपहिया वाहन बेच दिया है और उसका बीपीएल का राशन कार्ड कट गया है, उस इसका पहले पता कर ले, कहीं अभी भी वाहन आपके नाम पंजीकृत तो नहीं दिखा रहा है। ऐसा है तो इस बारे में विभाग को अवगत कराएं और अपनी एप्लीकेशन दर्ज कराएं। अगर आपके प्रमाण पत्र सही है तो bpl ration card दोबारा बन जाएगा, वरना मुश्किल है। जांच में ऐसे कई केस सामने आए हैं। लोगों में जागरूकता कम है। विभाग के अनुसार लोगों में जागरूकता की कमी को देखते हुए यह कार्य किया जा रहा है। किसी ने आईटीआर भरी हुई है या चौपहिया वाहन पंजीकृत है तो ऐसे में उसका बीपीएल का राशन कार्ड काटा जाएगा। फिर भी पीपीए जो राशन परिवार पहचान पत्र धारक सीएससी वालों के पास चक्कर लगा रहे हैं कि उनका बीपीएल का राशन कार्ड क्यों कटा है। इसके लिए वेबसाइट पर सिटीजन पोर्टल पर विकल्प दिया गया है। लघु सचिवालय में भी हेल्प डेस्क पर परिवार पहचान पत्र धारक अपनी आपत्ति दर्ज करा सकते हैं। और यह जो राशन कार्ड काटे जा रहे हैं बीपीएल के, वह हरियाणा राज्य सरकार की तरफ से काटे जा रहे हैं। तो अगर आपके पास भी चौपहिया वाहन है, आपके पास सौ गज का प्लॉट है शहर में और गांव में 200 गज का है, तो आपका भी बीपीएल का राशन कार्ड कटेगा। तो वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर comment जरूर करिएगा।